Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने एक मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस का lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं हमारे एट्थ स्टैंडर्ड के लिए साइंस सब्जेक्ट का जो हमारा चैप्टर चल रहा था फ्रेंड, जिसका नाम है chapter number 11 human body and organ system. आज हम इस चैप्टर का लेक्चर नंबर 2 आपके लिए लेकर आ गए हैं, जो कि पार्ट 2 हम लोग बोल सकते हैं। तो आज के इस लेक्चर में हम लोग को सबसे पहले क्या पढ़ना है ये मैं आपको बता दूं। प्रीवियस जो हमारा लेक्चर था, लेक्चर नंबर 1, इसमें हमने डिस्कस किया था कि क्या होता है हमारा रेस्पिरेशन एंड रेस्पिरेटरी सिस्टम के ऑर्गन सिस्टम के बारे में हमने आपको डिटेल में बताया था। तो उम्मीद करता हूँ आपने पहला लेक्चर इसके पहले वाला जरूर से देखा होगा, आप लोग को बहुत हेल्प किया होगा। एंड आज का जो सेकंड लेक्चर है इसमें हम लोग को बात करना है हमारे सर्कुलेटरी सिस्टम के। तो कौन कौन से सिस्टम सर्कुलेशन में इन्वॉल्व होते हैं, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है, कौन कौन से सिस्टम इसके अंदर वर्क करते हैं, क्या ऑर्गन्स होते हैं, ये सभी चीज हम लोग को आज डिटेल में पढ़ना है दोस्तों। तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। बहुत मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों आप लोगों के लिए वीडियोस दोबारा से बनाने में। जैसे कि आपको बताया था मैंने कि बहुत मुश्किल से यहाँ पे एक तरीके से हम दोबारा वीडियो बना पा रहे हैं आपके लिए, ताकि आप लोग को हर एक चीज़ वापस से दे सके। तो प्लीज़ दोस्तों हमें सपोर्ट कीजिएगा, बहुत एफर्ट लग रहा है। तो अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड दोस्तों फटाफट से सबको बता देना कि फिर से वीडियोस हर एक चैप्टर्स के आपको मिलने वाले हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के इस लेक्चर की। सबसे पहले बात हम बात करेंगे सर्कुलेटरी सिस्टम का मतलब क्या होता है। देखो सर्कुलेटरी सिस्टम मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती है हमारी बॉडी में। अगर हम बात करें ब्लड की, ठीक है ना, खून हो गया हमारा, ब्लड हो गया, ऑक्सीजन हो गया, बहुत सारे हार्मोन्स हो जाते हैं हमारे बॉडी में, ठीक है ना। आपको पता है हार्मोन्स, ठीक है, एक तरीके से केमिकल होता है जो कि हमारे बॉडी में अलग अलग काम करवाता है। कुछ ग्रोथ हार्मोन्स होते हैं जो हमारे बॉडी को ग्रोथ एंड डेवलपमेंट करते हैं, कुछ हमारे स्ट्रेस रिलीविंग हार्मोन्स होते हैं। ऐसे बहुत सारी चीज़ें हार्मोन्स आपको देखने मिलेंगे जो कि आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे तो आप आगे पढ़ोगे, ठीक है। तो ब्लड हो गया, ऑक्सीजन हो गया, हार्मोन्स हो गया, and there are so many things जो कि हमारा बॉडी जो होता है वो सर्कुलेट करता है पूरा पूरा हमारे बॉडी के अंदर अलग अलग चीज़ में। नर्व्स जो होते हैं हमारे, कैपिलरीज जो होते हैं वो क्या करता है, इसको डिस्ट्रीब्यूट करता है और हार्ट जो है उसको परफॉर्म करता है, ठीक है। तो ये सब क्या हो गया, सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में आ गया। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारे ब्लड के, क्योंकि ऑक्सीजन का रेस्पिरेशन के पढ़ लिया, हार्मोन्स अभी अभी हम लोग को पढ़ना नहीं है, जब हायर स्टैंडर्ड में जाएंगे तब पढ़ेंगे। हम लोग को पढ़ना है सबसे पहले हमारा जो मेन टॉपिक रहने वाला है वो है ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम, यानी कि ब्लड का कैसे सर्कुलेशन होता है ये हम लोग को पढ़ना है, ठीक है ना। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम कैसे वर्क करता है ये हम लोग देखेंगे। तो देखो blood circulatory system is nothing but इसमें क्या क्या इन्वॉल्व होता है सबसे पहले बताऊंगा कि ब्लड जो होता है आपका पूरा के बॉडी में डिस्ट्रीब्यूट होता है, सर्कुलेट होता है with the help of heart, ठीक है। जो हमारा खून होता है, जो ब्लड होता है वो किसके थ्रू फैलता है दोस्तों, हार्ट के थ्रू जो है वो अलग अलग ऑर्गन्स तक जाता है। हर हार्ट अलग अलग ऑर्गन्स या फिर सेल आप बोल सकते हो, ऑर्गन्स के थ्रू सेल्स तक पहुंचता है और ये घूम फिर के वापस से हार्ट में आ जाता है। तो यही चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, सर्कुलेशन बोलते हैं ब्लड का। ओके, तो ये सब चीज़ करने में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल किसका होता है दोस्तों, हार्ट का होता है। तो हार्ट के बारे में हम थोड़ा सा आपको चर्चा करके बताएंगे, ठीक है। डायग्राम बनाना इज नॉट पॉसिबल, तो यहाँ पे आप खाली ध्यान से सुनेगा तो आपको हर चीज़ क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो हार्ट क्या होता है, जो हमारा दिल होता है दोस्तों, तो heart is nothing but ऐसा ऑर्गन होता है जो कि इनवॉलेंट्री होता है सबसे पहले, जैसे मैंने आपको बहुत बार बताया कि what do you mean by involuntary, यानी कि ये जो होता है इसको हम लोग खुद से कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, ये अपना फंक्शन खुद से ही करता है, हम लोग नहीं कर रोक पाएंगे कि ये जो दिल का धड़कना है, कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, रिलैक्सेशन हो रहा है, तो हम लोग इसको रोक नहीं सकते, ये अपने आप होगा। और ये जो पंपिंग कर रहा है, एक बार कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है और खून को भेज रहा है आगे ऑर्गन्स तक, फिर खून वापस से लेके आ रहा है, तो ये जो कॉन्ट्रैक्शन है रिलैक्सेशन जो हो रहा है दोस्तों, ये इनवॉलेंट्री एक्शन में आता है और हम इसको कंट्रोल नहीं कर पाते हैं। That is the meaning of, एक तरीके से आप सर्कुलेटरी सिस्टम का बोल सकते हो। तो ये इनवॉलेंट्री ऑर्गन है। और हार्ट की बात करें तो लगभग कहाँ होता है, हमारे थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ से, मतलब हमारा जो मिडल होता है, मिड अगर बात करें मिडल से थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ हमारे थोरेसिक केज के अंदर प्रेजेंट होता है। हमारा जो रिब केज होता है ना, थोरेसिक केज जिसको बोलते हैं, उसके थोड़ा सा अंदर प्रेजेंट रहता है, जो कि हल्का सा लेफ्ट की तरफ होता है। और वही अगर बात करें तो इसका जो साइज होता है, अगर मैं हार्ट की बात करूं तो हर एक इंसान का अपना अपना एक मुट्ठी होता है जिसको फिस्ट बोलते हैं। तो अगर मेरा ये, मैं इंसान हूं तो मेरा एक मुट्ठी जो है, अगर मैं बात करूं ये मुट्ठी को जब बंद करता हूं तो ये जो मुट्ठी का जितना साइज है दोस्तों दिख रहा है, ये साइज आपको दिख रहा होगा दोस्तों, तो ये मुट्ठी का जितना भी साइज आपको दिख रहा है, ये साइज कितना होता है, मेरे हार्ट का साइज रहेगा। यानी कि अगर एक छोटा बच्चा है तो उसका मुट्ठी कितना होगा, इतना छोटा सा ही मुट्ठी होगा तो उसका हार्ट भी इतना ही होगा। लेकिन अगर कोई बड़ा इंसान है, हट्टा कट्टा इंसान है, मेरे से भी तगड़ा इंसान है, तो उसका हाथ थोड़ा सा मेरे से और बड़ा होगा, तो उसका इतना बड़ा हाथ होगा तो उसका भी जो दिल होगा, हार्ट जो होगा वो भी उतना ही बड़ा होगा। तो जितना बड़ा मुट्ठी होगा, जितना बड़ा फिस्ट होगा, उतना ही बड़ा मेरा हाथ होगा, ठीक है ना, हार्ट यानी कि दिल होगा। और इसकी वेट की अगर बात करें, लगभग इसका वेट जो होता है, आ, हमारा हार्ट का जो वेट होता है लगभग कितना होता है, 360 ग्राम होता है, आधा किलो से थोड़ा सा कम होता है उसका वजन होता है, ठीक है। और इसका फंक्शन तो आपको पता ही है कि ब्लड को वो कैरी करता है अलग अलग ऑर्गन्स तक। तो बात करें कि जो हमारा जो हार्ट होता है, it it consist of four chamber, चार चेंबर से बना होता है। और ये चार चेंबर में क्या होते हैं आपके वेंट्रिकल्स और एरोटा होते हैं, ठीक है ना। ऑरिकल्स जिसको बोलते हैं ऑरिकल्स, दो हिस्सा ऑरिकल्स होता है और दो हिस्सा जो होता है वो वेंट्रिकल्स होता है, ठीक है। ये चीज आपको याद रखना है फिलहाल के तौर पे कि ऑरिकल्स होते हैं यानी कि लेफ्ट की तरफ का जो पार्ट होता है उसको हम लोग बोलेंगे ऑरिकल्स, एंड राइट की तरफ का जो पार्ट होता है उसको वेंट्रिकल बोलते हैं। तो left and right auricle and left and right ventricle, या फिर उसको हम लोग वेंट्रियोल्स भी बोलते हैं, ये आपको याद रखना है। तो चार चैम्बर का बना होता है और नॉर्मली जितने बड़े बड़े एनिमल्स होते हैं ना, ह्यूमन बींग्स की बात करें, क्रोकोडाइल वगैरह हो गए, ये सब के चार चैम्बर ही होते हैं। और कुछ छोटे छोटे होते हैं, इसके तीन चैम्बर, दो चैम्बर ऐसे भी होते हैं। बट मेनली हम बात करेंगे ह्यूमंस के बारे में, क्योंकि ये चैप्टर ह्यूमंस की बॉडी के ऊपर है। तो हम बात करेंगे कि हमारा जो हार्ट होता है वो चार चैम्बर यानी कि चार कंपार्टमेंट होते हैं। एक होता है लेफ्ट कंपार्टमेंट ऑरिकल का, एक राइट कंपार्टमेंट ऑरिकल का, एक लेफ्ट कंपार्टमेंट वेंट्रिकल का, एक लेफ्ट राइट कंपार्टमेंट वेंट्रिकल का। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और जो हमारा ह्यूमन हार्ट होता है, ये आपने पहले भी पढ़ा होगा कि human heart is nothing but muscular organ. उसके अंदर कोई हड्डी प्रेजेंट नहीं है, कोई बोन प्रेजेंट नहीं है, पूरा का पूरा क्या है, मस्कुलर ऑर्गन है जो कि कंटिन्यूसली कॉन्ट्रैक्ट करता है। एक बार धड़क रहा है, कॉन्ट्रैक्ट होकर रिलैक्स हो रहा है, कॉन्ट्रैक्ट होकर रिलैक्स हो रहा है। और जब कॉन्ट्रैक्ट होता है यानी कि ब्लड उसके पास आ रहा है, और रिलैक्स हो रहा है यानी कि ब्लड वो भेज रहा है, ठीक है। तो ये कंटिन्यूसली करता रहता है। और हर एक मिनट पे अगर मैं बात बताऊं आपको कि हर एक मिनट में वो सत्तर बार जो है धड़कता है, यानी कि कॉन्ट्रैक्शन करता है। जो हार्ट बीट है हमारा वो होता है नॉर्मल रेट में, ठीक है ना। हार्ट रेट जो होता है, हार्ट बीट जिसको बोल सकते हैं, नॉर्मल रेट में एक मिनट में वो सत्तर बार जो है वो धड़क सकता है। और जैसे कि नहीं बताया मैंने कि एक बार वो कंटिन्यूसली धड़कना शुरू कर दे, यानी कि एक बार कॉन्ट्रैक्शन हो, रिलैक्सेशन हो, कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन, यही चीज़ को हम लोग क्या बोलते हैं, दिल का धड़कना होता है, यानी कि बीटिंग ऑफ हार्ट्स भी बोलते हैं। हार्ट बीट बोल लो, बीटिंग ऑफ हार्ट बोलते हैं, हार्ट बीट होना। और इसमें भी क्या होता है, कंटिन्यूसली होता रहता है। और जब भी आप हायर स्टैंडर्ड में जाओगे, टेंथ में इलेवंथ में पढ़ोगे, एक सिस्टोलिक एंड डायस्टोलिक मूवमेंट होता है। और जो साउंड होता है ना, हम लोग क्या बोलते हैं, धक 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 बोलते हैं ना, ये धक धक नहीं होता, ये लुप डुब होता है। तो लुप डुब लुप डुब होता है। ये सब आप इलेवंथ में पढ़ोगे डिटेल में, अभी आपको मैंने हिंट दिया है खाली, लेकिन जब भी आप टेंथ या इलेवंथ में जाओगे तो मैं आपको इसको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा। तो वो चीज़ आपको अभी फिलहाल के लिए याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ स्ट्रक्चर मैंने आपको बताने की कोशिश करी। और हार्ट का फंक्शन तो आपको पता ही है कि there are various types of function of heart. तो क्या क्या मेन फंक्शन होता है हम लोग उसके बारे में चर्चा करेंगे कि जब भी ब्लड जब आता है, ऑक्सीजन उसको लेता है एंड वो हमारे हार्ट के थ्रू, आर्टरीज के थ्रू। तो यहाँ पे हम लोग को सबसे पढ़ना है ब्लड वेसल्स के बारे में भी पढ़ना है, यानी कि अभी हार्ट के बारे में तो पढ़ लिया, लेकिन उसको पहुंचाने का, क्योंकि सर्कुलेशन पढ़ना है हमें, सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ना है। तो हार्ट क्या करेगा, उसको भेजेगा, लेकिन किसके थ्रू भेजेगा, कुछ होना चाहिए भेजने के लिए। तो वो क्या होता है, वेन्स एंड आर्टरीज होते हैं, तो उसको बोलते हैं ब्लड वेसल्स। तो ब्लड वेसल्स क्या होते हैं, कैसे होते हैं, ये भी थोड़ा सा हम चर्चा करेंगे आज के इस वीडियो में। एंड जैसे ये हो जाएगा फिर हमारा आज का लेक्चर भी स्टॉप हो जाएगा, ठीक है। तो ध्यान से सुनिएगा, हर चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, आपको हर चीज़ एकदम डिटेल में मिलने वाला है, ठीक है। तो हम बात कर लेंगे ब्लड वेसल्स की। तो ब्लड वेसल्स जो होता है मेनली दो टाइप के होते हैं, ये आपको मैं बता देता हूँ। ब्लड वेसल्स जो होता है दो टाइप के होते हैं। सबसे मेन टाइप होता है, सबसे पहला टाइप जिसको बोलते हैं आर्टरीज, ठीक है, आर्टरीज बोलते हैं। और दूसरा जो होता है वो होता है वेन्स, ठीक है ना। इसके अलावा भी एक और होता है, इसको मैं बताऊंगा, लेकिन पहले आर्टरीज और वेन के बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो आर्टरीज क्या करता है दोस्तों, अगर मैं आपको बताऊं तो आर्टरीज एक ऐसा नस होता है, दोनों ही नस है, ये भी नस है, ये भी नस है। नस आपको पता ही है, हमारे हाथों में, पैरों में, हर जगह नर्व्स प्रेजेंट होते हैं। तो ये जो आर्टरीज जो नस है वो क्या करता है दोस्तों, हमारे हार्ट से लेके, यानी कि हार्ट से लेके अगर वो ऑर्गन तक ब्लड पहुंचाता है, हार्ट से लेके ऑर्गन तक ब्लड जो पहुंचाता है, तो ऐसा पाइप यानी कि ऐसा नस जो हार्ट से ब्लड लेता है और ऑर्गन तक पहुंचा रहा है, उस चीज को हम लोग बोलते हैं और आर्टरीज। क्या बोलते हैं दोस्तों, आर्टरीज बोलते हैं। और एक ऐसा नस होता है जिसको वेन्स बोलते हैं, जो क्या करता है, ऑर्गन से लेके वो हार्ट तक पहुंचाता है। तो उल्टा काम करता है ये, यानी कि हार्ट से लेके जो अलग अलग ऑर्गन्स तक ब्लड भेज रहा होगा, जो पहुंचा रहा होगा, वो नस को हम लोग बोलेंगे आर्टरीज। और जो अलग अलग ऑर्गन से ब्लड आ रहा होगा हार्ट के पास, वो रहेगा हमारा वेन्स। ये चीज याद रखना है। और आर्टरीज जो होता है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड को सप्लाई करता है, यानी कि जिसके पास ऑक्सीजन होता है, जो ब्लड के पास ऑक्सीजन होता है उसको वो सप्लाई करता है अलग अलग ऑर्गन्स के पास, क्योंकि मेन तो काम वही है ना कि जैसे कि आपको पता ही है कि हमारा ऑक्सीजन हमारे लंग्स तक आया, लंग्स के पास ब्लड के पास आया, तो ब्लड जब हार्ट के पास जाता है तो ऑक्सीजन लेके जाता है, ताकि वो ऑक्सीजन वाला ब्लड, जिसको ऑक्सीजनेटेड ब्लड बोलते हैं, वो भेज सके किसके पास, सेल के पास, जो भी ऑर्गन्स होते हैं वहां तक भेज सके। क्यों? क्योंकि उसको ऑक्सीजन चाहिए, तभी तो वो रिएक्शन करेगा और आपको एनर्जी प्रोड्यूस करेगा और साथ में कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होकर बाहर होगा, ठीक है ना। ये मैंने ऑलरेडी बताया आपको फर्स्ट लेक्चर में।
ओके, तो ये आर्टरीज का काम है ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेके जाना हार्ट से लेके ऑर्गन के पास। अब ऑर्गन से जो ब्लड वापस आएगा हार्ट के पास तो उसके पास ऑक्सीजन नहीं रहेगा, तो वो ऑक्सीजन लेने के लिए आ रहा है फिर से। तो वो ऑर्गन से जो हार्ट के पास जो ब्लड आएगा दोस्तों, ठीक है, ऑर्गन से हार्ट के पास जो ब्लड आएगा तो वो कौन लेके आएगा, वेन्स आपको लेके आएगा। ये चीज आपको ध्यान में रखना है, क्लियर है। तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और चीज होता है जिसको हम लोग बोलते हैं, एक और टाइप के जो नर्व्स होते हैं जो कि बहुत छोटे माने जाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं कैपिलरीज। तो कैपिलरीज क्या होता है ये भी आपको मैं बता दूं, चर्चा करेंगे इसके बारे में। तो क्या होता है, बहुत सारे नर्व्स आपको देखने मिलते हैं। लेट सपोज कि ये क्या है मेरे, समझ लो आर्टरीज है, ये ये वाले नस मेरे क्या है, आर्टरीज है, और समझ लो ये वाले जो नस है वो क्या है, वेन्स है, ठीक है ना। चलो ये वेन्स मैंने मान लिया, दिस इज आर्टरीज, ठीक है, ये वाला आर्टरीज मान लिया और ये वाला वेन्स मान लिया। तो कभी-कभी क्या होता है, आर्टरीज और वेन्स जो होते हैं ना, ये दोनों भी आपस में इंटरकनेक्ट हो जाते हैं with the help of some different type of veins, जिसको हम लोग बोलते हैं कैपिलरीज। तो क्या होता है, इनके बीच में भी छोटे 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 क्या होते हैं, कैपिलरीज प्रेजेंट होते हैं, यानी कि इतने बारीक बारीक जो नस होते हैं वो इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं और ये एक दूसरे को जाके मिलते हैं इस प्रकार से अलग अलग, जैसे जाल होता है ना, मकड़ी का जाला, इस प्रकार एक दूसरे को एक तरीके से हम लोग फेंकते हैं, जाला कैसे अलग अलग जाके बिखरता है, सेम आर्टरीज और वेन्स भी आपस में इसी तरह कनेक्टेड रहते हैं और अलग अलग छोटे छोटे इतने बारीक होते हैं, एक अपना बाल कैसा रहता है पतला सा, हेयर कैसा होता है इतना पतला, वो यहाँ पे स्ट्रक्चर होता है। आर्टरीज और वेन थोड़े मोटे मोटे भी होते हैं, आपने देखा होगा अलग अलग जगह पे अलग अलग शेप होता है, साइज होता है। लेकिन वे और कैपिलरीज की बात करें, कैपिलरीज बहुत ही पतले होते हैं, एक धागे जैसा पतला होता है और वो क्या करता है, एक्सचेंज ऑफ मटेरियल का काम करता है, यानी कि आर्टरीज का वेन्स में, वेन्स का आर्टरीज में, ऐसा वो काम करता है दोस्तों। तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये कैपिलरीज भी जो है आपको समझ में आ गया रहेगा, छोटे छोटे सिंगल सेल्स को जाके कनेक्ट करता है, ठीक है ना। वेन्स को ऑर्गन्स के पास सेल होता है तो ब्लड पहुंचाने का काम, ऑक्सीजन पहुंचाने का काम, ये सब कैपिलरीज ही करता है। लंग्स में भी प्रेजेंट था, एल्वियोलाई को कनेक्ट कर रहा था, ये भी मैंने आपको बताया। तो हर चीज ये चीज यहाँ पे कनेक्ट कर रहा है। एंड कैपिलरी जो होते हैं जब एक साथ मिल जाते हैं तो बड़े बड़े डायमीटर में कन्वर्ट हो जाते हैं, जिसको हम लोग वेन्स भी बोल सकते हैं। और ये कैपिलरी जो होते हैं ये अपना नेटवर्क फॉर्म करते हैं बहुत बड़ा, जिसको हम लोग कैपिलरी नेटवर्क भी बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो मैं पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ आपको समझ में आ गया। एंड ये पूरा का पूरा चीज़ क्या होता है, हमारा ब्लड सर्कुलेशन करवाता है, जो हमारा टॉपिक चल रहा है, ठीक है ना, जो हमारा टॉपिक चल रहा है ब्लड का सर्कुलेशन कराना, यानी कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम एक तरीके से आप बोल सकते हो, ठीक है। ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम जो है ये पर्टिकुलर चीज़ करवा रहे। तो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम या फिर फंक्शनिंग, हाँ, अगर हम हार्ट की बात करें तो यहाँ पे जो पूरा प्रोसेस है एक तरीके से कि ब्लड का ऑक्सीजन को लेना, लंग्स के पास से हार्ट के पास जाना, हार्ट से पूरे बॉडी में जाना, ऑर्गन्स के पास सेल में जाना, घूम फिर के वापस आना, ये पूरा का पूरा जो प्रोसेस है इसी को बोलते हैं दोस्तों सर्कुलेशन ऑफ ब्लड या फिर functioning of blood with the help of heart. Clear है दोस्तों? तो पूरी उम्मीद करता हूँ कि ये चीज़ भी आपको समझ में आ गया रहेगा। तो इसी प्रकार हमारे ह्यूमन बींग्स में एंड एनिमल्स में ये सर्कुलेशन जो है ब्लड का होता है दोस्तों। क्लियर है दोस्तों? तो मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि क्या होता है ब्लड, ब्लड सर्कुलेशन, ये सब चीज़ आपको क्लियर हो गया। ब्लड के बारे में नहीं बताया मैंने, सर्कुलेशन के बारे में बताया और कौन कौन से ऑर्गन्स एंड पार्ट्स इन्वॉल्व थे, कौन कौन से arteries, veins, muscle system and साथ ही में ब्लड वेसल्स इन्वॉल्व है, ये सभी चीज़ मैंने आज इस लेक्चर वीडियो के माध्यम से आपको बताने की कोशिश की। एंड पूरी उम्मीद करता हूँ कि आपको ईच एंड एवरी टॉपिक बहुत ही अच्छे से क्लियर हो गया होगा। आने वाले लेक्चर में, यानी कि जब इसका अगला पार्ट लेकर आऊंगा, पार्ट थ्री यानी कि लेक्चर नंबर थ्री जब लेकर आऊंगा, तो इसमें और एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में पढ़ना है जो कि है ब्लड। तो ब्लड क्या होता है, ब्लड के कौन कौन से टाइप क्या होते हैं, उसके फंक्शंस क्या होते हैं, हर चीज आपको बताऊंगा। और ब्लड में होने वाला एक प्रॉब्लम भी हो जाता है, ब्लड से होने वाला प्रॉब्लम, तो वो भी आपको डिस्कस करेंगे, लेकिन आज नहीं, हम लोग करेंगे इसको हमारे अगले लेक्चर में, लेक्चर नंबर थ्री में। तो बस आपको थोड़ा सा इंतजार करना है, आपको हर एक चीज़ मिल जाएगा। तो आज के लिए इतना ही। कैसा लगा हमारा आज का लेक्चर वीडियो दोस्तों, प्लीज़ हमें कमेंट करके बताना है और अपनी राय और सजेशन जरूर से देना है दोस्तों। और अगर ये वीडियो आपको पसंद आए, यूजफुल लगा है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ। बहुत मेहनत कर रहा हूँ दोस्तों, सपोर्ट की काफ़ी ज़्यादा जरूरत है, तो बहुत मेहनत करके आपका सिलेबस कंप्लीट कराने की कोशिश करो। तो फटाफट से वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.